जो हमने पढ़ा था वो पढ़ लिया था theory of cost, short run long run as per the traditional approach and as per the modern approach. उसी का थोड़ा सा एक्सटेंशन है आपका जो थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन से रिलेट करेगा। थ्योरी ऑफ प्रोडक्शन में आपने return to scale, return to factor पढ़े थे, उससे रिलेट करेगा, कॉस्ट फंक्शन के साथ रिलेट करेगा। वो आपका economies of scale and economies of scope, diseconomies of scale, diseconomies of scope. देखना बिल्कुल आसान सा अच्छा सा टॉपिक है, रिलेट करेगा, समझ में आएगा। Economies of scale का मतलब क्या होता है कि जैसे जैसे आप आउटपुट को इंक्रीज करेंगे, प्रोडक्शन को इंक्रीज करेंगे, फर्म क्या करती है, उसकी जो पर यूनिट जो कॉस्ट आएगी, कॉस्ट आएगी वो आपकी कम होती चली जाती है। ठीक है, ये किस वजह से होता है? ये इस वजह से होता है क्योंकि आप बल्क में खरीदो, परचेज करोगे ना, तो फिक्स कॉस्ट का ऑप्टिमम यूटिलाइज होगा, प्रॉपर यूटिलाइजेशन होगा, वेरिएबल का प्रॉपर यूटिलाइजेशन होगा। और अगर लॉन्ग रन है जैसे इकोनॉमी स्केल, तो बेसिकली लॉन्ग टर्म कंसेप्ट है, रिटर्न टू स्केल आपकी लॉन्ग टर्म टू कंसेप्ट है, तो वहाँ पर है ही नहीं, कोई डिफरेंस ही नहीं है। तो आप प्रॉपर यूटिलाइज करते हुए आपकी कॉस्ट कम होती चली जाएगी। तो रिटर्न, ये जो Economies of scale है, इकोनॉमीज का मतलब होता है कमी, इकोनॉमी मतलब इकोनॉमिकली काम कर रहे हो, और स्केल का मतलब होता है प्रोडक्शन, यानी प्रोडक्शन जैसे जैसे बढ़ाया आपकी पर यूनिट कॉस्ट आपको क्या होती है, कम होती है। दो तरीके के बेनिफिट मिले, टेक्निकल काम करने पर और टेक्निकल बेनिफिट मिल रहा है तो मॉनेटरी बेनिफिट मिल रहा है। ठीक है, कौन कौन सी मिलती है देखो आप देखिए, ये दो तरीके की होती है भाई आपकी। एक इंटरनल इकोनॉमीज, इंटरनल का मतलब होता है सिर्फ एक फर्म को मिलेगी। इंटर इकोनॉमीज कौन सी हुई, एक आपको फर्म को मिलेगी, फर्म स्पेसिफिक, और एक्सटर्नल मतलब पूरी इंडस्ट्री को मिलेगी। तो फर्म में कौन कौन सी आई, फर्म में देखो आपकी इस तरीके से आई भाई आपकी फर्म स्पेसिफिक होती है, यानी एक फर्म का आउटपुट इंक्रीज हो रहा है तो उसी को आपको बेनिफिट मिलेगा। और उसमें क्या क्या आता है, दो तरीके की, एक तो रियल इकोनॉमीज जिसको आप रियल एफर्ट्स की तरीके बोल रहे हो, एक आप पेक्यूनियरी जो मनी रिलेटेड जो होती है। पेक्यूनियरी का मतलब होता है मनी रिलेटेड, मनी के रूप में आपको बेनिफिट हो रहा है। तो ये कौन कौन सी होती है वो देखिए आप। और मनी के रिगार्ड मतलब आपके पर यूनिट एक्सपेंसेस कम होंगे। कौन कौन सी देखो, इस ये आपके पैशन, ये जो आपकी रियल इकोनॉमीज है, देखिए आपके पास क्या है कि आप लगातार काम करते रहते हो तो आपको स्पेशलाइजेशन मिलता है, और स्पेशलाइजेशन होता है तो आपकी मतलब जल्दी जल्दी से प्रोडक्ट्स बनता रहेगा। आपको पता है कि किसके बाद कौन सा स्टेप अडॉप्ट करना है, तो आपको इकोनॉमीज, लेबर इकोनॉमीज आपको मिल जाती है। ठीक है, टेक्निकल इकोनॉमीज का मतलब होता है कि देखो अगर आप एक तो छोटा छोटा आप पार्ट में बनाए, या आप ये देखिए, आप इसी में देख लीजिए, आप रॉ मटेरियल लेके आए बाहर से, सौ यूनिट के लिए लेके आए, फिर सौ के लिए लेके आए, सौ के लिए, तो इसमें क्या हुआ, आपको ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस बहुत ज़्यादा देने पड़ेंगे, हर बार देने पड़ेंगे। एक हज़ार यूनिट का ही आप ले आए, है ना? अब उसको मैन्युफैक्चरिंग में लगा दिया आपने तो उसमें सिर्फ स्टोरेज चार्जेस तो लगेंगे एक बार, लेकिन आपका क्या होगा कि आपको चलती रहेगी, तो आपकी क्या होगी, टेक्निकल इकोनॉमीज आपको मिलती रहेगी। उससे क्या होगी, देखो आपकी फिक्स कॉस्ट होगी, जैसे ट्रांसपोर्टेशन चार्जेज होती है, ये सब आपको बेनिफिट मिलेंगे। आप डायमेंशन इंक्रीज करते हो, देखो मैंने बताया था कि प्लांट की कैपेसिटी है हज़ार की, अब बना रहे हो आठ सौ, और अब इस अब हज़ार पे बनाओगे, पूरी कैपेसिटी यूज हो रही है, कॉस्ट फिर से आपकी कम आएगी, ठीक है। लिंक प्रोसेस, एक ही प्रोसेस से आपको दो प्रोडक्ट बना रहे हो। फॉर एग्जांपल आप जब ये जैसे शुगर गेन को यूज करके, गन्ने को यूज करके आप क्या करते हो, गुड़ और चीनी बनाते हो, तो एक लिंक प्रोसेस है, तो दोनों प्रोडक्ट बनाए। पहले आप सिर्फ एक बना रहे थे, मान लो आप पहले शुगर बना रहे थे, आप गुड़ नहीं बना रहे थे, इसको भी हम बाद में पढ़ेंगे, इसको Economies of scope बोलते हैं। तो इससे भी आपको बेनिफिट मिलेगा, कॉस्ट कम होगी आपके पास, ठीक है। इसी तरीके से आपका इन्वेंट्री इकोनॉमीज की आपकी इन्वेंट्री का प्रॉपर यूटिलाइज होगी, ये सब वो इकोनॉमीज है कि जिससे आपको Economies of scale, प्रोडक्शन बढ़ाने से जो जो आपको मिल रही है, ठीक है। मार्केटिंग इकोनॉमीज आपके पास इसकी वजह से आपको मिल रही है। मैनेजर इकोनॉमीज मतलब मैनेजमेंट आपका बहुत अच्छा है, और आपके ट्रांसपोर्ट और स्टोर ये वाला स्टोरेज इकोनॉमीज, इसमें भी आपकी मतलब ट्रांसपोर्ट एक बार ही आपने कर लिया, आपका खुद का ट्रांसपोर्ट है, तब आपको बेनिफिट मिला। देखो ये सारी वो इकोनॉमीज है जो एक पर्टिकुलर फर्म को मिलेगी। कोई टेक्निकल, टेक्निकल में अच्छा है, मतलब कोई स्पेशलाइजेशन है, किसी की labour specialisation, for example China है, चाइना क्या है, लेबर उसका बहुत अच्छा है, स्किल्ड लेबर है चाइना का। इंडिया में और चाइना में क्या फ़र्क है, इंडिया में भी लेबर है और चाइना में भी लेबर है, लेकिन चाइना की सारी लेबर स्किल्ड लेबर है। अब कनाडा जा रहे हो ना, कोई कनाडा को अगर बार्बर की शॉप करनी है तो वहाँ पर उसके पास डिप्लोमा होना चाहिए, तो यानी स्किल्ड लेबर है, इसलिए वहाँ पे लोग प्रेफरेंस देते हैं, प्रेफर होते हैं। अपने यहाँ पर अनस्किल्ड लेबर है, अपने यहाँ देखिए एक पर्सन क्या कर लेता है, एक पर्सन जब कटाई का काम आता है गेहूं का कटाई का, तो गेहूं कटाई भी कर लेता है, जब मजदूरी का काम आता है तो मजदूरी भी कर लेता है, उसको ही नहीं पता वो क्या करेगा आगे, है ना। तो इसलिए क्या अपने यहाँ अनस्किल्ड लेबर है, वहाँ पर स्किल्ड लेबर है, तो वहाँ पर उनको क्या मिल रही है, टेक्निकल स्पेशलाइजेशन वाली, है ना, रियल एफर्ट्स वाली, तो ये सब चीज़ें मिल रही है वहाँ पर। ये एक पर्टिकुलर हमने क्या यहाँ पर मैं ये बोल रहा हूँ कि फर्म को मिल रही है कि सब एक फर्म ही मैनेज कर पाएगी, ठीक है। इसी तरीके से एक पर्टिकुलर कंट्री की बात करें, जैसे कि चाइना की है तो चाइना को ही बेनिफिट मिल रहे हैं, इंडिया है तो इंडिया को मिलेंगे, इंडिया किसमें अच्छी है बताओ। हाँ भाई, यहाँ पर आपके क्या है, inventories economies, selling economies, managerial economies, ये सब उनको आपको मिल रही होती है। ट्रांसपोर्ट, एक सभी को, हर एक ऑर्गेनाइजेशन रिस्क नहीं उठा सकता, तो जो रिस्क उठाएगा उसी को बेनिफिट होगा, तो ये वाली चीज़ है। एक आपका भाई देखो, ये तो सारी कौन सी थी, ये तो सारी वो थी जो एक्चुअल में उनको बेनिफिट मिलता है। अगर ये मिल रही है ना तो इनके थ्रू आपको क्या मिलेगी, पैसे सब मिलेगी, पैसे नहीं भी मिलेगी, दोनों बेनिफिट आपको मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए आपको क्या मिलता है, Economies of scale आपको मिलता है इनकी वजह से, ये फैक्टर्स थे। ऐसे आ जाता है कि कौन कौन सी इकोनॉमीज मिलती है, तो ये आपके थे टेक्निकल हुआ, लेबर हुआ, स्पेशलाइजेशन हुआ, बाई प्रोडक्ट हुआ, रिस्क बियरिंग हुआ, मैनेजरियल हुआ, ये सब हुआ। और उसमें आपका पैसे नहीं, दो तरीके की आपका होता है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ आपके पास, एक्सटर्नल इकोनॉमीज। एक्सटर्नल इकोनॉमीज क्या होती है, देखो आपने इंटरनल में क्या पढ़ा, एक फर्म को मिलेगी। एक्सटर्नल क्या होता है, एक पर्टिकुलर सभी, मतलब उसके जैसी सभी फर्मों को एक साथ मिलेगी। और इसमें कौन कौन सी होती है आपके पास, देखो इसमें होती है आपकी इकोनॉमीज ऑफ कंसंट्रेशन। जैसे मैं आपको ये कहूँ कि आपको रोहतक में आ, मोबाइल फोन ठीक कराना है, तो आप क्या कहोगे, पालिका बाजार। तो मतलब यहाँ पे जितने भी लोग हैं, मतलब जिसको पता है कि भाई यहाँ कराना है तो वहाँ चले जाओ, सारी दुकानें वहाँ पे है। कंप्यूटर कराना है तो वो आकाशवाणी के सामने है। तो उन्होंने क्या किया, कंसंट्रेट करा लिया कि सारे एम्प्लॉयज, सारे जो कस्टमर है वो एक जगह आए। अब वो सभी को बेनिफिट होगा, कभी किसी शॉप पे चला गया, कभी किसी के चला गया, कभी किसी का होगा। आई बात समझ में? तो मतलब क्या हुआ, कंसंट्रेशन का मतलब क्या हुआ कि सारे जो उन्होंने अपने प्रोडक्शन फैसिलिटीज है या जो सर्विस फैसिलिटीज वो एक जगह कंसंट्रेट करा रखी है, तो सभी को बेनिफिट मिला है। अब किसी एक फर्म को तो नहीं मिला ना, सभी शॉप को मिला है, तो वो आपका इकोनॉमी ऑफ कंसंट्रेशन। एक आया इकोनॉमीज ऑफ इंफॉर्मेशन। कोई इंफॉर्मेशन आई, जैसे कि आरबीआई ने ना जब कोविड की सिचुएशन आई तो फार्मा इंडस्ट्री के लिए पचास हजार करोड़ का अलग से फंड निकाला। तो अकेली फार्मा कम, एक फार्मा कंपनी को तो फायदा नहीं मिला ना, सभी को नहीं मिला। इनकम टैक्स जब, सॉरी, जब बजट आता है तो बजट आता है तो बजट में किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री के लिए होता है तो सभी को बेनिफिट मिलता है, तो सभी को बेनिफिट मिलता है तो सभी को बेनिफिट होता है। तो कोई इन्फॉर्मेशन आएगी वो सभी को इक्वली बेनिफिट करेगी, वो चीज़ इम्पैक्ट भी नेगेटिव करेगी तो पॉजिटिव वो करेगी, ठीक है। और एक आया आपके पास इकोनॉमी ऑफ फिजिकल फैक्टर। देखो इंडिया है, यहाँ पर भी फार्मास्यूटिकल कंपनी ज़्यादा क्यों है, बिकॉज यहाँ पर ना दो तरीके के प्रोडक्ट बनते हैं, एक तो होता है ब्रांडेड और एक होता है जेनरिक। ब्रांडेड का मतलब होता है ओरिजिनल चीज़ हो, मतलब बिल्कुल अच्छी क्वालिटी का, और एक होती है फोटोकॉपी जिसको जेनरिक गुड्स बोलते हैं, जेनरिक मेडिसिन बोलते हैं, ड्रग्स बोलते हैं। अब इंडिया ना जेनरिक प्रोडक्ट बनाने में नंबर वन है पूरे वर्ल्ड में, समझे? मतलब कि यहाँ जेनरिक का मतलब फोटोकॉपी, उसके जैसी, वही मतलब एक्चुअल नहीं, वो उसके जैसी आप। और आपने एक वर्ड भी सुना हो, एक सेंटेंस सुना होगा कि इंडियन फार्मास्यूटिकल जो इंडस्ट्री है वो हंड्रेड परसेंट प्रॉफिटेबल वाली, प्रॉफिट वाली इंडस्ट्री है। इसकी कॉस्ट ना के बराबर आती है। जो आप मेडिसिन सौ रुपये में आपको मिल रही है वो एक रुपये में भी आ सकती है, दो रुपये भी उसकी कॉस्ट पड़ सकती है। कभी किसी फार्मास्यूटिकल कंपनी का बैलेंस शीट उठा के देखना, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ना के बराबर आती है उनकी, आती है तो बहुत कम आती है, इस तरीके से आती है। और इंडिया तो क्या है कि एक मतलब क्या है कि ब्रांड है पूरे वर्ल्ड का, पूरे वर्ल्ड की जितनी भी सप्लाई उसका 50% के अराउंड, 33% के अराउंड इंडिया अकेला करता है, 33% के अराउंड। देखो पूरे वर्ल्ड में इतनी ज़्यादा कंट्री है, है ना। लेकिन एक इंडिया की कमी है, इंडिया की कमी क्या है, हमें ना कुछ इक्विपमेंट्स के लिए चाइना पे डिपेंडेंट होना पड़ता है, बस ये है। हमारे पास रॉ मटेरियल बहुत है, लेकिन इक्विपमेंट के लिए हमें चाइना पे डिपेंडेंट होना पड़ता है, वहीं हमारा काम खराब हो जाता है, ठीक है। लेकिन अपनी ये जो इंडस्ट्री है सबसे ग्रोइंग, फास्टेस्ट ग्रोइंग इंडस्ट्री है आईटी और ये दोनों, इन्हीं की वजह से आपका चलता है। तो मैं ये बता रहा था कि फिजिकल फैक्टर अपने यहाँ अवेलेबल है, जेनरिक प्रोडक्ट्स आप इजीली आप यहाँ पर बना सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा आया इकोनॉमीज ऑफ वेलफेयर। इस तरीके की आपकी इकोनॉमीज है कि आप जैसे कि इंडियन इकोनॉमी मान लो आपकी वेलफेयर चाहते हैं आपके वर्कर्स का, तो वर्कर्स भी उसको सपोर्ट करेंगे, तो वो मतलब क्या होता है सभी को बेनिफिट मिलेगा, स्पेशलाइज्ड आपके स्किल मतलब लेबर बनेगी। फॉर एग्जांपल चाइना इसका सही एग्जांपल है, तो वो क्या हुआ सभी इंडस्ट्री के लिए फायदा करेगा, ठीक है। एक आया आपके पास इंटरनेशनल इकोनॉमी, जैसे product development, global purchasing, innovation. इसमें ना तीन इंपॉर्टेंट है, वो मैं बता देता हूँ आपको। एक ये, एक स्किल लेबर, ये क्या आपके पास है कि इमिग्रेशन ऑफ स्किल लेबर, किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री के पास स्किल लेबर की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे चाहे वो है जापान है, बुलेट ट्रेन बनाने के पास उनके पास एक परफेक्ट स्किल है, उससे भी ज़्यादा अच्छी स्किल चाइना के पास भी आ गई। तो इनको क्या है ये, ये बनाने में, बुलेट ट्रेन बनाने में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती, कम कॉस्ट पर ये बना लेते हैं। तो ये क्या है स्किल लेबर है। और एक आया आपके पास डिसइंटीग्रेशन। देखो ये क्या है, एक कार कंपनी है, मारुति कंपनी क्या करती है, मारुति कंपनी सिर्फ पार्ट्स को असेंबल करती है। एमआरएफ के टायर ले लिए, इसके ये ले लिए। अब पूरी कार इंडस्ट्री में इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये कर लिया कि भाई आप ना इसका वो स्टेयरिंग बना दो, आप इसका इंजन बना दो, आप इसको असेंबल कर दो, आप इसकी बॉडी बना दो, एक कंपनी इसको असेंबल कर दो, तो सभी बेनिफिट उठाती है, तो सभी को बेनिफिट होता है। अब यहाँ पर इतनी सारी आपने पढ़ी है, आपने बस सिर्फ तीन का ध्यान रखना है। एक तो कंसंट्रेशन का, सारी एक जगह, एक इंफॉर्मेशन का, और एक ये इंटीग्रेशन का, डिसइंटीग्रेशन का, कि पार्ट्स में आपने डिवाइड कर लिया, बाकी सब आपकी याद होने वाली है, नॉर्मल सी चीज़ है, ठीक है। आया समझ में? तो आपको समझ में आया कि जो आपकी Economies of scale है वो क्या होती है कि प्रोडक्शन बढ़ने के साथ आपकी कॉस्ट कम आती है। दो तरीके की हुई आपकी फर्म स्पेसिफिक जिसको इंटरनल इकोनॉमीज बोला, एक्सटर्नल इकोनॉमी जिसको इंडस्ट्री स्पेसिफिक बोला, मैं यहाँ इंडस्ट्री को मिलेगी। तो फर्म स्पेसिफिक में आपने दो तरीके की पढ़ी, एक तो रियल और एक आपने पेक्यूनियरी जिसको मनी रिलेटेड बोला। उसमें आपने देखा कि टेक्निकल है, लेबर है, और आपने क्या पढ़ा उसमें, मैनेजरियल है, रिस्क बियरिंग है, ये सब आपने पढ़ा।
इसमें आपने पढ़ा कि तीन मैंने मेन बताई आपको, एक तो मैंने बताई कंसंट्रेशन, इंफॉर्मेशन और एक भी डिसइंटीग्रेशन। इसके अलावा स्किल्ड लेबर वाली है आपने अभी पढ़ा, ठीक है। और तो ये आप याद करना चाहो तो कर लो, नहीं तो ये तीन आपको चाहिए, ठीक है, ओके। अब एक चीज़ देखो, अभी आपने क्या देखा, Economies of scale में क्वांटिटी बढ़ी, एवरेज कॉस्ट आपकी कम होएगी, ठीक है। अब डिसइकोनॉमीज में क्या होता है, प्रोडक्शन बढ़ने के बाद देखो एक लिमिट तक ही आपको इकोनॉमीज मिलेगी, एक लिमिट को जैसे ही आपने क्रॉस किया आपको क्या मिलेगी, डिसइकोनॉमी, मतलब आउटपुट बढ़ने के साथ आपकी कॉस्ट भी बढ़ने लग जाएगी। पहले क्या हुआ, Economies of scale में अगर स्टेटमेंट में क्वेश्चन आया तो मेरे को बताना ये स्टेटमेंट ठीक है या नहीं। In case of economies of scale there is negative relationship between quantity and average cost, ठीक है, या it shows inverse relationship between quantity and average cost, ठीक है भाई, ये बात अभी बताओ।
Economies of scale में सर।
है? अब बात आई डिसइकोनॉमीज की। अभी यहाँ पर क्या प्रोडक्शन बढ़ने से आपकी एवरेज कॉस्ट भी बढ़ेगी, ठीक है। अब ये भी कौन कौन सी होती है, वही दो तरीके की, इंटरनल और आपकी एक्सटर्नल। अब इंटरनल में क्या हुई भाई, आपके पास पैसे नहीं है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, तो आप पूरी एक साथ चीज ना लेके थोड़ी थोड़ी ले रहे हो, टाइम पर एम्प्लॉय की सैलरी नहीं दे रहे हो, टाइम पर आपका रॉ मटेरियल नहीं आ रहा है, कॉस्ट बढ़ेगी ना, थोड़ा थोड़ा लेके आओगे तो ये हुई आपके फाइनेंशियल डिसइकोनॉमी। एक आपका मैनेजमेंट अच्छा नहीं है, ठीक है, एक आपका मार्केटिंग अच्छी नहीं है, मतलब आपके प्रोडक्ट के बारे में पता ही नहीं है तो भी आप इस तरीके से चलोगे। एक आपकी टेक्निक अच्छी नहीं है काम करने की, मतलब आपकी कॉस्ट बढ़ के आ रही है, ठीक है। मतलब जो आपने इकोनॉमीज पढ़ी थी इससे उसके अगेंस्ट है, देख लीजिए आप। मनी रिलेटेड में आपकी फाइनेंशियल आ गई, मैनेजमेंट इकोनॉमीज थी, यहाँ पर मैनेजमेंट डिस इकोनॉमीज आ गई, मार्केटिंग आ गई, टेक्निकल आ गई, डिस इकोनॉमी, रिस्क बियरिंग, वहाँ रिस्क बियरिंग की इकोनॉमीज थी, यहाँ उठाना ही नहीं तो रिस्क बियरिंग होगी। एक आपका लेबर की, आपके स्पेशलाइज लेबर नहीं है। और इसी तरीके से आपकी जो आपकी क्या बोलते हैं एक्सटर्नल इकोनॉमीज वो होती है जो आपकी क्या मतलब पूरी इंडस्ट्री को एक तरीके से आपको इफेक्ट करे। फॉर एग्जाम्पल डिस इकोनॉमीज, कोविड की सिचुएशन ने कितनी ज़्यादा इंडस्ट्री के नुकसान पहुंचाए हैं, मैन्युफैक्चरिंग सारी के नेगेटिव है। ये जितने भी मॉल थे ना सारे बंद करा दिए ऑलमोस्ट। सत्य मॉल देखा आपने, बहुत अच्छा चलता था, और अब उसका देखो सारी शॉप खाली है। और ये अकेला मॉल नहीं है, इतने कितने ही इंडिया में मॉल है, तो मतलब सभी को नुकसान हुआ ना। तो ऐसी डिसइकोनॉमी जो सभी को नेगेटिवली इम्पैक्ट एक साथ करे तो वो क्या होगी आपकी, क्या होगी, external diseconomies. Economies and diseconomies में डिफरेंशिएशन डिफरेंस समझ में आ गया आपको? हाँ भाई ऑनलाइन वाले बताना प्लीज।
अब देखिए ध्यान से देखिए, यहाँ लिख रहा है आपके पास impact of economies of scale, diseconomies of scale और लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट का एलएसी। ये देखिए आपके एलएसी है, ये क्या हो रहा है, लगातार आपकी कॉस्ट कम हो रही है, तो मतलब आपको इकोनॉमीज आपको लगातार मिल रही है आउटपुट के साथ। यहाँ पर देखो एक्सटेंडेड, ये कांस्टेंट मिल रही है आपको, मतलब एक कांस्टेंट हो गया, और ये किसकी वजह से होता है, रिजर्व कैपेसिटी की वजह से। और ये वाला पार्ट क्या है, अब आपको अर्लियर डिसइकोनॉमीज मिल रही है, मतलब अब डिसइकोनॉमीज आपको मिलनी शुरू हो गई है। ऐसे ही बनेंगे ना तीन ग्राफ, ये तो आपकी कम कर दी इकोनॉमीज, ये आपकी कांस्टेंट और ये आपकी बढ़ना शुरू हो गई। आ गया समझ में? ये शेप इसी तरीके से तो बनता है आपका कॉस्ट वाला, ऐसे ही बनता है ना। तो ये आपकी इकोनॉमीज, ये आपकी कांस्टेंट, और इस तरीके से सोशल जो आपने शेप, शेप पढ़ा था, ठीक है। ये, ये किसके बेसिस पे, base of U shaped and law of variable proportion है ना। पहले आपको वो यू पहले बढ़ेगा इंक्रीजिंग रिटर्न से, फिर कांस्टेंट से फिर कम होगा। ये कॉस्ट, कॉस्ट का क्या था, पहले कम होगी, फिर ऐसे कांस्टेंट होगी, फिर बढ़ जाएगी, सेम आपका चलेगा। मैंने क्या कहा था, दोनों का मिक्सर के अकॉर्डिंग आपका चलेगा, ठीक है। अब एक वर्ड आया Economies of scope. देखो क्या है Economies of scale, क्या कि प्रोडक्शन बढ़ने से कॉस्ट कम हो रही है, एवरेज कॉस्ट कम हो रही है। डिसइकोनॉमीज प्रोडक्शन बढ़ने से एवरेज कॉस्ट बढ़ रही है। Economies of scope का मतलब क्या होता है, आपके आप ना दो तरीके के प्रोडक्ट बनाते हो, प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी। प्रोडक्ट ए बनाने से कॉस्ट आ रही है दस रुपए और प्रोडक्ट बी बनाने से कॉस्ट आ रही है आपके फिफ्टीन रुपीज। तो टोटल कॉस्ट कितनी आई दोनों को बनाने से, ट्वेंटी फाइव रुपीज, ठीक है। ये तो जब है जब आपने अलग अलग बनाया, अब दोनों को साथ मिलकर बना लिया, मतलब आप ज्वाइंट प्रोसेस से बना लिया, और इन दोनों को बनाने के कॉस्ट, अभी आपने देखा कि T C A total cost of A plus में टोटल कॉस्ट ऑफ बी, ये आपकी पड़ी थी ट्वेंटी फाइव, और जब हमने कहा कि total cost of A plus B दोनों को एक साथ बनाने से कॉस्ट आ गई मान लो ट्वेंटी, मैंने ऐसे ही कह दिया कि ट्वेंटी बन गई, फायदा हो रहा है आपको। यानी आपको स्कोप का मतलब होता है मोर देन वन प्रोडक्ट, यानी two product, three product, two और मोर प्रोडक्ट आप एक साथ बना रहे हो तो कॉस्ट कम हो रही है ना, तो आपको Economies of scope हो रहा है, और कॉस्ट बढ़ गई तो डिस Economies of scope है। समझ में आया मैडम मैंने क्या बताया आपको? दो प्रोडक्ट अलग अलग बनाया, कॉस्ट आई, उसको टोटल किया और इकट्ठा बनाने से कॉस्ट में डिफरेंसेस आया और कॉस्ट कम हो रही है दो प्रोडक्ट इकट्ठा, इकट्ठा बनाने से, तो आपको Economies of scope मिल रहा है। देखिए ध्यान से, दो प्रोडक्ट थे, ए को बनाया दस रुपए लगे, बी को बनाया पंद्रह रुपए लगे, दोनों को अगर कॉस्ट देखी तो आपके पच्चीस रुपए लगे, और दोनों प्रोडक्ट को जब साथ बनाए तो बीस रुपए ही लग रहे हैं। फायदा हो रहा है दोनों प्रोडक्ट को साथ बनाने से, तो ये हुई आपको Economies of scope. अब दूसरा केस देखिए, ये देखो यहाँ पर आपके पास एक एग्जाम्पल भी है।
यहाँ पर आपके पास की कॉस्ट ऑफ हंड्रेड पेन है टू थाउजेंड और कॉस्ट ऑफ हंड्रेड पेंसिल है वन थाउजेंड, दोनों की कॉस्ट कितनी हो गई? तीन हजार रुपए। ये अलग अलग बनाने पे जब आपने इकट्ठा किया तो cost I total cost of hundred pen, pen plus में हंड्रेड पेंसिल पच्चीस सौ रुपए। फायदा हुआ आपको, तो क्या हुआ आपका ये Economies of scope. और बात आई, ये देखो ऐसे कैलकुलेट होती है, टोटल कॉस्ट ऑफ जो quantity of A quantity of B less than अगर हो रही है total cost of quantity A plus total quantity of B, तो आपको Economies of scope होगा। अगर लेस देन और ये ग्रेटर देन है तो डिस इकोनॉमीज हो जाएगी। डिस इकोनॉमीज कैसे, ये देखो आप ध्यान से देखिए यहाँ पर, ये तो इलास्टिसिटी आ जाएगी ये वाला। देखिए अब पहले आपका दो हज़ार रुपये में बन रहा था, वो हज़ार में बन रहा था, अब दोनों को साथ बनाए तो अड़तीस सौ रुपये में बना। अलग अलग बनाने से तीन हज़ार रुपये में बन रहे थे और अगर इकट्ठा कर रहे हैं तो आपका अड़तीस सौ रुपये बन रहे हैं, यानी आपकी कॉस्ट बढ़ रही है। तो ये क्या हो गया आपके डिस इकोनॉमीज। आ गए समझ में आपको, क्लियर हो गई आप ये बात, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब ये देखिए आपको अगर इलास्टिसिटी निकालनी हो तो कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये देखो कितना बेनिफिट हुआ परसेंटेज में, तो total cost of quantity A plus total cost of quantity B minus में दोनों की टोटल कॉस्ट और डिवाइड में टोटल कॉस्ट यही वाली चीज क्वांटिटी ए क्वांटिटी बी। देखो कैसे, ये थी आपकी दो हजार रुपये और एक थी आपकी हजार रुपये और पच्चीस सौ रुपये आपके बने, यही बात थी। और आपके इन दोनों की जब आपने कॉस्ट निकाली तो वो कितनी आती है, ये प्लस में आएगा माइनस नहीं आएगा, कितना आया पच्चीस सौ रुपये। तो ये कितना बना आपके पास, तीन हज़ार में से पच्चीस सौ के कितने बने, पाँच सौ डिवाइड में ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो इतना आपको क्या हुआ बेनिफिट हुआ है। आया समझ में भाई, ठीक है। हाँ नहीं तीन हज़ार रुपये आपका, तो ये तीन हज़ार रुपये आएगा, दो हज़ार प्लस में वन थाउजेंड माइनस पच्चीस सौ तीन हज़ार, तो आपको सोलह point zero point one six six percentage का आपको बेनिफिट हुआ। तो इतना आपको Economies of scope हुआ। Economies of scale और scope समझ में आया आपको, diseconomies of scale and scope ये भी आ गया समझ में, ठीक है, वेरी गुड। अब आगे देखिए, आगे आया आपको देखो दोनों में देखो स्केल और scope में क्या डिफरेंस है। देखो स्केल में एक ही प्रोडक्ट था, उसकी क्वांटिटी बढ़ाई थी। यहाँ पर दो प्रोडक्ट है या उससे ज्यादा प्रोडक्ट है, एक तो अलग अलग बनाए थे और एक आपने इकट्ठे मिलाए थे। देखिए कॉस्ट बेनिफिट थ्रू वैरायटी किसमें, scope में, और कॉस्ट बेनिफिट थ्रू वॉल्यूम मतलब क्वांटिटी बढ़ाने से, ठीक है ना। दूसरा देखो प्रोडक्ट का डाइवर्सिफिकेशन किया गया और यहाँ पर क्या स्टैंडर्डाइजेशन, प्रोडक्ट का एक स्टैंडर्डाइज करके लगातार क्वांटिटी बढ़ाई गई। और यहाँ पर क्या है, same plant for producing multiple product, एक प्लांट में डिफरेंट प्रोडक्ट बनाए गए, यहाँ पर आपके लार्ज प्लांट, प्लांट की कैपेसिटी को बढ़ाया गया। आया डिफरेंस समझ में? अगर एग्जाम आए तो कर दोगे कैसे होता है, ठीक है। अब एक आया लर्निंग का हो या एक्सपीरियंस का हो। अभी आपने पढ़ा economies of scale, economies of scale क्या बताता है, प्रोडक्शन बढ़ने से एवरेज कॉस्ट आपकी, जैसे जैसे आपके प्रोडक्शन बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी एवरेज कॉस्ट कम होगी। ये जो लर्निंग का हुआ, एक्सपीरियंस का हुआ है, ये क्यूमुलेटिव आउटपुट को लेके चलता है। देखो पर यूनिट में देखो क्या होता है आपका, ये वही काम हो रहा है, ये आपकी वही एलएसी है। जैसे जैसे आपका आउटपुट बढ़ा आपकी एवरेज कॉस्ट आपकी कम हो रही हो रही है ना। लेकिन ये ना ऐसे बताएगा, वो तो जैसे जैसे वर्ड यूज कर रहा था, ये कहेगा कि 500 पे आपकी कॉस्ट कम हो गई जबकि आपकी 100 पर इतनी थी। मेरी बात समझ में आई आपको? नहीं आई समझ में? क्यूमुलेटिव आउटपुट के साथ बात करेगा ये, क्यूमुलेटिव मतलब इकट्ठा करते हुए। वो तो जैसे जैसे कि आपने 10 बढ़ाई कॉस्ट कमाई, और 10 बढ़ाई कॉस्ट कमाई, और 10 बढ़ाई कॉस्ट कमाई, ये कहेगा 100 से 2000 पे गए तो कॉस्ट आपकी ये आ गई। तो ये कौन बताता आपको? लर्निंग कर्व, ठीक है। ये per unit labour productivity increase होगी। लर्निंग कर्व में क्या होता है, वर्कर स्टार्ट में धीरे धीरे काम करते हैं तथा टेक्नोलॉजी भी नहीं होती है। जैसे जैसे वो टाइम ज़्यादा देते हैं वो प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी से काम करते हैं और उससे पर यूनिट कॉस्ट कम होती है और क्यूमुलेटिव आउटपुट को ही बता देगी, ठीक है। Economies of scale में तो जैसे जैसे वर्ड हो रहा था, यहाँ पर क्यूमुलेटिव आउटपुट और कॉस्ट की बात करेगा ये, एवरेज कॉस्ट की। आप ये भी कह सकते हो कि जो लर्निंग कर्व होता है वो किसमें रिलेशनशिप बताता है, लर्निंग कर्व किसमें रिलेशनशिप बताता है, क्यूमुलेटिव आउटपुट और एवरेज कॉस्ट, ऐसे भी बोलोगे। Learning curve, cumulative output and average cost, ये क्यूमुलेटिव आउटपुट है, इकट्ठा आउटपुट है उसकी एवरेज कॉस्ट के साथ, ठीक है। Economies of scale में देखो तो क्या क्या डिफरेंट लेवल ऑफ आउटपुट था, और जबकि लर्निंग कर्व क्या बताता है, cost differences to total cumulative output, ठीक है। तो ये था आपका Economies of scale scope. आया समझ में?